हेलो हेलो एवरीवन। तो हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में लुईस ऑक्टेट थ्योरी को हम लोगों ने देख लिया था, और लुईस ऑक्टेट थ्योरी में जो है हम लोगों ने उसके लिमिटेशन को भी देख लिया था, क्योंकि वो थ्योरी जो है हाइपरवैलेंट और हाइपरवैलेंट कंपाउंड के लिए जो है वैलिड नहीं होते हैं, ठीक ना। लेकिन उसके एडवांटेज हैं। एडवांटेज कब हैं आप लोगों को मैंने बताया था कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जब हम लोग रिएक्शन मैकेनिज्म जब पढ़ते हैं तो हम लोगों को उसके एडवांटेज देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो कोई नहीं, आपको सभी सभी कुछ के एडवांटेज आपको देखने को मिलेंगे। तो हम बात करते हैं अब हाइपोवैलेंट और हाइपरवैलेंट कंपाउंड की जो है उनके जो चर्चाएँ जो होती है उनके पीछे जिनकी थ्योरी थी उनका नाम था सिडविक, और सिडविक के बहुत सारे काम हैं, बहुत बहुत काम उन्होंने किए हैं केमिस्ट्री के फील्ड में। आप कभी research पेपर उनका पढ़ना, ठीक ना, और उनके जीवनी पढ़ना, आप काफ़ी संघर्षफुल स्ट्रगलफुल लाइफ रही है उनकी, ठीक है। तो उनके थ्योरी काफ़ी कुछ आपको कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में भी यूज होते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं Sidgwick theory of Sidgwick theory of maximum Sidgwick theory of maximum covalency, ठीक है। मतलब इसको कहते हैं हम लोग हाइपर वायलेंट। क्या कहते हैं हम लोग इसको? हाइपर वायलेंट भी नाम देते हैं। मैक्सिमम कोवैलेंसी शो करने वाले जितने भी कंपाउंड होते हैं उसे हम लोग नाम देते हैं हाइपर वायलेंट, ठीक है, ठीक है। तो चले हम लोग इसका क्या क्या जो है कंडीशन है तो उसको हम लोग समझते हैं, ठीक है। देखो, <clears throat> for any species, for any species, for any species to form, to form hypervalent, hypervalent, hypervalent system, it should given criteria, it should given criteria.
ठीक है, देखो हाइपरवैलेंट कंपाउंड शो करने के लिए कुछ क्राइटेरिया को फॉलो करने पड़ते हैं, कुछ उसके मतलब की कंडीशन होते हैं, उसकी चर्चा हम लोग करेंगे। ऐसा कोई बात नहीं है, ऐसी कोई जो ये नहीं है कि कोई भी कंपाउंड हाइपरवैलेंट कंपाउंड एग्जिस्ट कर लेंगे, बना लेंगे, ठीक ना। उसके पीछे जो है बॉन्डिंग के थ्योरी जो है समझने के लिए हम लोग को कुछ कंडीशन की रिक्वायरमेंट होती है जो सिडविक साहब ने जो है उनको डिफाइन किया है, ठीक ना। For any species to form hypervalent system, कोई भी सिस्टम अगर जहाँ हाइपरवैलेंट सिस्टम तभी मतलब हो सकते हैं, या हाइपरवैलेंट कंपाउंड तभी बना सकते हैं जब वो कुछ गिवन सूट गिवन क्राइटेरिया जो उसे फॉलो करनी चाहिए, ठीक है। तो पहला क्या है इसका, क्या है इसको चेक करने के लिए, there must be there there must be ability, L A B L I T Y, ability, ठीक ना, ऑफ डी ऑर्बिटल। देखो अभी हम लोगों ने पी सी एल फाइव का हम पी सी एल फाइव को हम लोगों ने देखा है, ठीक है ना, और P C L five, P F five, तो जितने भी ये पेंटावैलेंट कंपाउंड हैं फास्फोरस के, अब देखो नाइट्रोजन पेंटावैलेंट नहीं बनाते हैं, वही तो बात है, जो कि इसका पहला जो सिडविक का जो क्राइटेरिया है, ठीक ना, उनका यहीं से भी हम लोग चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे नाइट्रोजन पेंटावैलेंट क्यों नहीं बनाते हैं और फास्फोरस क्यों बनाते हैं, ठीक है। तो चले हम लोग इसी लाइन से हम लोग को अभी आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो सेकेंड है इनका, जैसे मान के चलो, चलो इनकी चर्चा हम लोग कर ही लेते हैं, जैसे एन सी एल थ्री, ठीक ना, ये कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, बिल्कुल करते हैं भाई, है ना। <coughs> सॉरी, एट इलेक्ट्रॉन होते हैं, करते ही हैं। आप कहो आप एन सी एल फाइव करते हैं, इसे भी करनी चाहिए, पेंटावैलेंट बनानी चाहिए, ठीक है, बनानी चाहिए, लेकिन ये नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं अभी पता चल जाएगा हम लोगों को। P L C L, P C L three करते हैं क्योंकि ये एट इलेक्ट्रॉन है इनका, ये ऑक्टेट थ्योरी को भी फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। और ज़रूरत पड़ी मौके तलाशे तो मौके को अच्छी तरह से भुनाने में ये P L, P C L five भी एग्जिस्ट करते हैं, जो कि हाइपरवैलेंट कंपाउंड होते हैं। इसके वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन टेन हो जाते हैं, ठीक है। ये ऑक्टेट थ्योरी को वायलेट करके ऊपर चले आते हैं और वो दस इलेक्ट्रॉन वाले स्पेसिस फॉर्मेशन कर लेते हैं, फॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए इसकी हम लोग डिटेल चर्चा करते हैं, ठीक ना।
क्यों नहीं होती है इसके? क्योंकि इसके पास डी ऑर्बिटल की एबिलिटी नहीं होती है। हमने बताया था कि टू पी का है ये, टू पी थ्री इसका वैलेंस शेल कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, टू डी तो होते नहीं है। क्यों नहीं होते हैं इसकी चर्चा हम लोगों को करनी नहीं है, क्योंकि ये क्वांटम मैकेनिक्स की चीज़ है, कौन कौन एग्जिस्ट करेगा कौन नहीं करेगा, टू डी थ्री डी ये वगैरह वगैरह जो अभी है ये हम लोग वेव फंक्शन पढ़ते हैं, ठीक है। तो radial wave function, radial function, radial wave function, angular wave function, वो सब डिसाइड करते हैं कौन सा ऑर्बिटल एग्जिस्टेंस है नहीं है। उसके पीछे काफ़ी लंबी कहानियाँ हैं जो कि हम लोग इसके पीछे नहीं जाएंगे अभी, ठीक है। तो टू पी थ्री, तो ये टू डी होते नहीं है, और थ्री डी तो, थ्री डी तो बिल्कुल बहुत दूर चले गए इनसे, है ना, बहुत दूर चले गए हैं। टू पी का है, इसके बाद, इसके बाद थ्री डी, थ्री डी की बात करें तो इसके प्रिंसिपल क्वांटम नंबर ही डिफरेंट हो गए हैं, ये तो अलग ही प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हो गया जो कि पॉसिबिलिटी पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ठीक है। इसके पास डी ऑर्बिटल है नहीं, जो कि फर्स्ट, जो कि हमारा फर्स्ट जो है यहाँ पर there are must be availability of d orbital, hypervalent compound बनाने के लिए डी ऑर्बिटल जो है होना चाहिए, ठीक है ना। तो डी ऑर्बिटल नहीं होने के कारण ये प-, ये हमारा हाइपरवैलेंट कंपाउंड नहीं बना सकता है, नहीं शो कर सकता है, लेकिन फास्फोरस के पास डी ऑर्बिटल होते हैं, इसके कारण वो पेंटावैलेंट शो करते हैं, ठीक ना। ये तो पहला, पहली बात हो गई डी ऑर्बिटल की। क्या इसके अलावा भी कुछ बातें हैं क्या हाइपरवैलेंट कंपाउंड बनाने के लिए? बिल्कुल है। चलें देखो, energy difference between, energy difference, energy difference between, ठीक है, participating orbital, participating orbital, participating orbital should be less. देखो, देखो दो, देखो सीधी सी बात है, एस से इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर रहा था फास्फोरस के केस में, हमने एग्जांपल लिया। Energy difference between participating orbital, देखो हम लोग एस ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन एक्साइट कराए, पी तो था ही भाई साहब, ठीक ना, पी थ्री था ही फास्फोरस का, ठीक है, अरे वन एस टू और डी है, ठीक है, ठीक है। देखो <clears throat> ये एस भी इन्वॉल्व कर रहा है इसमें, पी भी कर रहा है, डी भी कर रहा है, ठीक ना। तो बात यहाँ पर यह है कि एस और पी और डी, एस और पी और एस और डी सभी ऑर्बिटल जो यहाँ पर इन्वॉल्व हो रहे हैं बॉन्डिंग में पेंटावैलेंट में, ठीक है, सही बात है भाई। ये हमारा जो है एस और पी के बीच अभी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। देखो ये जो है एस और पी के बीच क्या है, एनर्जी डिफरेंस बहुत कम होते हैं, ठीक ना। Small separation, small separation, small separation, और पी डी में भी वही होते हैं। पी और डी के बीच बात करें तो इसमें भी स्मॉल सेपरेशन ही होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर जब हम फर्दर बात करें एस और डी के बीच, एस यहाँ था, डी यहाँ था, ठीक है। एस और डी की बात करें उसके बीच जो है एनर्जी गैप जो होते हैं, एनर्जी गैप जो होते हैं मोर होते हैं, क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। तो क्या इसका मतलब हो गया भाई, less tendency, less tendency, less tendency to involve in, to involve in bonding, ठीक है, ठीक है। देखो जिनके पीछे, जिनके एस और पी के बीच स्मॉल सेपरेशन होता है, ठीक है, पी और डी के बीच भी स्मॉल सेपरेशन होता है, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। देखो जहाँ स्मॉल सेपरेशन होगा वहाँ इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कराने में कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ तो इजीली हो ही जाएगा, ठीक ना। लेकिन हमने फास्ट, लेकिन एस और डी में जो है एनर्जी गैप काफ़ी ज़्यादा होते हैं, जिसके कारण उसके टेंडेंसी जो है काफ़ी कम होती है बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने की। तो भाई फास्फोरस का मैंने बात किया अभी, पी सी एल फाइव का जो कंपाउंड का मैंने एग्जांपल लिया था अभी, ठीक है। तो फास्फोरस का जो हम लोग के पास कॉन्फ़िगरेशन है valence shell three S two three P three, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो बात यहाँ पर यह है, अब डी है, इसके पीछे तो बहुत ज़्यादा एनर्जी डिफरेंस है, है ना, बिल्कुल है। तो तब तो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करनी नहीं चाहिए, तब P C L five bond बननी नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं बननी चाहिए, है ना। अभी तक तो जहाँ तक हम लोग समझ पा रहे हैं, थ्योरी जहाँ तक है आई है समझ में कि जैसे जैसे हम लोग को साइंटिस्ट ने हम लोगों को दिया है, उस जैसे जैसे हम लोग का ऑब्जर्वेशन काम कर रहा है, अभी तक तो भाई एस और डी के बीच हमने एनर्जी गैप लिखा है, अभी बहुत ज़्यादा होती है तो लेस टेंडेंसी होती है, एनर्जी गैप मोर होने का, ज़्यादा होने के कारण जो है इसकी लेस टेंडेंसी होती है बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने की। बहुत अच्छी बात है। <coughs> <coughs> सॉरी, तो ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर एक और रूल काम कर रहा है, ठीक ना। देखो एस और पी के बीच तो कोई बात नहीं है, और पी और डी के बीच तो एनर्जी गैप कम है, ठीक है। वहाँ पे इलेक्ट्रॉन अगर जा है, अगर अगर जा एस से पी में कराना हो, जैसे हमने बी एफ थ्री में किया है, ठीक ना। बोरोन के पास दो इलेक्ट्रॉन यहाँ थे, ठीक ना, टू पी वन, इससे जो है एस और पी से करा दिए हमने, ठीक ना, बढ़िया बातें कर दिया। एस और पी के बीच सेपरेशन जो है कम होते हैं। उसी प्रकार, ठीक है, उसी प्रकार सिमिलरली हम लोग जैसे एग्जांपल हम लोग ले रहे हैं सल्फर, ठीक है, एस एफ सिक्स, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं सल्फर जो है इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है भाई, थ्री पी फोर, ठीक है ना, और थ्री एस टू इधर तो हो ही गया, ठीक है। तो चार इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, एक दो तीन चार, और यहाँ पर थ्री डी यहाँ पर है, थ्री डी है ना, हाँ थ्री डी है, ठीक है। तो इसका इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर लेगा, कोई बात नहीं, इजी वे में कर लेगा, अच्छी बात है। लेकिन बात यहाँ पर फास्फोरस की कहानी चल रही है, ठीक है ना। फास्फोरस के में इसके इलेक्ट्रॉन एस से डी में कराना है, तो कैसे होगा भाई, होगा, जरूर होगा। तो इसके लिए जो है हमको क्या करना पड़ेगा, ऑर्बिटल को उसके पास लेके जाना होगा। क्या करना होगा भाई, आप तो बहुत दूर में हैं आप, और हम यहाँ हैं, दोनों के बीच बहुत ज़्यादा एनर्जी डिफरेंस है, तो काम तो होगा नहीं, लेकिन काम तो हमें कराना है, क्योंकि उसके उसके कंपाउंड तो एग्जिस्ट कर रही है, उसके थ्योरी को समझना है हमें। तो आखिर में बॉन्डिंग में गया तो गया हो, कैसे होगा, इन्वॉल्व कैसे हुए हैं, कैसे हुए होंगे, एक्साइट कैसे हुए होंगे ऐसे इलेक्ट्रॉन डी में, तब तो पेंटावैलेंस शो करेगा। तो ठीक है, तो उसको हम लोग को डी को लाना है, नज़दीक लाना है, सनम के करीब लाना है, ठीक ना। <laughs> सनम के करीब कहने का मतलब है उनके पास लेके जाना है। तो पास लेकर के नहीं आओगे तो भाई कैसे इंटरेक्शन होगा। सही बात है, पास तो लाने ही पड़ते हैं, पास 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 लोगों का जो है अच्छी बॉन्डिंग होती है, है ना। दूर दूर का तो खैर अब दुबई में बैठ के किसी से बात कर रहे हैं तो चलो कोई नहीं, फिर सुबह हुआ भूल गए, लेकिन पास है तो अच्छी बात है, आप लोग समझदार हो, है ना। चलो कोई नहीं। एस और डी का सेपरेशन जो है ज़्यादा होने के कारण उसको जो है पास लाना है। क्या क्या करना है हमें, अब देखो ये अब क्या करना है, अब इनके साथ जो बॉन्डिंग बना रहा है ना, चाहे कोई भी एटम क्लोरीन हो फ्लोरीन हो, इनके जो बॉन्डिंग बन रही है ये कंपनसेट कंपनसेट करनी चाहिए एनर्जी को। हमने बताया कि एनर्जी कंपनसेट होगा तो बॉन्डिंग फेवर होंगे, उससे जो बॉन्ड बनने के बाद जो एनर्जी रिलीज होते हैं, वो जो एनर्जी रिलीज होते हैं, जो एक्साइट कराने में जो एनर्जी खर्च होंगे, एक्सपेंस होंगे, वो बॉन्ड बनने के बाद वो एनर्जी बैलेंस हो सके, तो वो एक कंडीशन तो वो हो गया, ठीक है, सही बात है भाई।
जो हम बॉन्ड बना रहे हैं और बॉन्ड बनने के बाद जो एनर्जी हमें निकल रही है, निकल रहा है उस सिस्टम से, आउटपुट जो मिल रहा है, ठीक ना, डेल्टा जी का वैल्यू निगेटिव हम लोग हम लोगों ने देखा था, चेक किया था, और जो एक्साइट कराने में जो एनर्जी खर्च होंगे उन दोनों का बैलेंस करने वाला अगर जा कंडीशन हुआ तो बेशक बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन जो जाएगा उनमें चाहे कितनी भी दूर पर हो ऑर्बिटल खींच के लाएगा। अगर जब मेरे में ताकत होंगे, मेरे में कहते नहीं है कि मेरा प्यार सच्चा प्यार, मेरे प्यार में वो इतनी ताकत है कि, कि कहीं भी दूर पे बैठे रहें तो वो हमारी ओर खींचे चले आते हैं, है ना। तो वही बात यहाँ पे भी है, ठीक है। तो कोई नहीं, जब बॉन्ड जब अच्छी है, बढ़िया बात है, बॉन्डिंग अच्छी है तो कितने भी दूर चले जाए, कितने भी उसके ऊपर प्रहार चले जाए, दुश्मनों के प्रहार, बुरी नज़र, कितने भी कानून, कितने भी आप लगा लो, ठीक है ना, तो हमारा तो भाई प्यार ही ऐसा है, हमारा तो अटूट रिश्ता है, जन्मों जन्मों का अटूट रिश्ता है, वो तो हम एक होकर रहेंगे सनम, ठीक है, कोई नहीं। यहाँ भी उसी तरह का देखने को मिल रहा है, ठीक ना। तो देखो अब बॉन्डिंग बेटर कब बनेगा, कब बनेगा, जब हायर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम अटैच होंगे। हायर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम एटम अटैच क्यों होंगे, क्योंकि कि जब इलेक्ट्रॉन अटैच होंगे, जैसे फ्लोरीन और क्लोरीन जैसे जो है हायर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, ठीक है ना, मान के लो फास्फोरस के साथ ये अटैच हो रहे हैं, ठीक है, ठीक है, इसके ऊपर डेल्टा पॉजिटिव, इसके ऊपर डेल्टा निगेटिव, क्योंकि हमने पढ़ा है कि इसके जो है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है ज़्यादा होती है, ठीक है, तो ज़्यादा होती है, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या कर रहे हैं, बॉन्ड को पोलर कर रहे हैं। बॉन्ड को पोलर करने से क्या होते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जब हुआ तो that is kind of the ionic kind of the क्या करते हैं उन्हें, कुलम्बिक फोर्स भी है, और वो एक तरह से और काफ़ी अच्छे फोर्स, मतलब अच्छे फोर्स क्या आ, उसकी जो है फोर्स की जो बात करें, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक आयनिक फोर्स होते हैं, ठीक ना, और वो फोर्स लगना बहुत अच्छी बात है। दोनों के बीच, दोनों चार्ज के बीच, दो इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज क्यों आया, क्योंकि साइड एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। इसके ऊपर निगेटिव इसके ऊपर निगेटिव चार्ज क्यों आया, क्योंकि इसके इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। तो दोनों के बीच बॉन्ड में पोलैरिटी आए तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग गया। अब इससे क्या हो रहा है, इससे फायदे क्या हो रहे हैं हमें, देखो हमारे पास जो एनर्जी गैप ज़्यादा थे तो वो क्या हो रहे हैं, इस आप देखो इसके ऊपर डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आ गया फास्फोरस के ऊपर, तो डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आने का मतलब है कि न्यूक्लियस का पावर बढ़ना। जहां जहां पॉजिटिव चार्ज सेंट्रल एटम में हमको देखने को मिलेंगे वहां पे न्यूक्लियस का पावर ज़्यादा होगा, ठीक है। जब न्यूक्लियस का पावर ज़्यादा होगा तो बाहर में जो बैठे हैं बहुत दूर में भाई साहब, ठीक है, मतलब भाई साहब क्या वो डी ऑर्बिटल वो अंदर की ओर खींचे चले आ जाएंगे, उसका पेनिट्रेशन होना शुरू हो जाएगा। पेनिट्रेशन का मतलब मीनिंग है एक का स्थान दूसरा कोई ले लेना, खिसक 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 के सामने चले जाना, ठीक ना। जब खिसक के सामने गया तो, तो उसको इलेक्ट्रॉन एस को अब एक्साइट कराने के लिए जो है उतनी एनर्जी की जरूरत नहीं होती है, ठीक ना। वो एनर्जी खुद प्रोवाइड हो रहे हैं। और प्रोवाइड किसके कारण हो रहे हैं, हो रहे हैं जब फास्फोरस और फ्लोरीन या फास्फोरस और क्लोरीन के बीच बॉन्डिंग बन रहे हैं और उस बॉन्ड से दोनों के बीच पोलैरिटी जनरेट हो रही है। पोलैरिटी जनरेट होने का मतलब है ये इसके ऊपर डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आ रहे हैं। डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आने का मतलब है न्यूक्लियस का पावर बढ़ रहे हैं। न्यूक्लियस का पावर बढ़ने का मतलब है कि आउटर ऑफ सेल जो डी ऑर्बिटल है उनको जो कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट करके जो नज़दीक ला रहे हैं, नज़दीक लाने से क्या फायदे हो रहे हैं, एस ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन जो है इजीली जो है अब मतलब एक्साइट होकर के डी में चला जा रहा है, है ना, डी में जा रहा है, तो ठीक है। तो इसको हम लोग अब कंडीशन हम लोगों ने बना दिया इसी चीज़ को, ठीक ना। इसी चीज़ को हम लोग थोड़ा लाइन में लिख लेते हैं, ठीक ना। Can be compensate by forming strong bond, ठीक है ना। इसको कंपनसेट करने के लिए अब सेपरेशन जो बहुत ज़्यादा है उनको बैलेंस करने के लिए जो है क्या करना पड़ता है हमें, अभी हमने समझ लिया इस बात को, ठीक ना। Can be compensate, can be compensate by, by forming, forming strong bond, ठीक है, ठीक है, <coughs> स्ट्रांग बॉन्ड, ठीक है। अब इस, अब स्ट्रांग बॉन्ड तक कब बनेगा भाई, ये कंपनसेट कब होगा, स्ट्रांग बॉन्ड कब बनेगा, जब side atom electronegativity, high electronegative negative वाले होंगे, ठीक ना। कैन बी, ये, ये कब हो सकता है, कैन बी डन बाय, ये ऐसा कब हो सकता है भाई, done via attaching, attaching, attaching more electronegative substance, ठीक ना, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्सटेंस, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। अगर जहाँ किसी का मान, मान के चलो ये एक्स कोई साइड एटम जुड़ा है और वाई सेंट्रल एटम है, इसका इलेक्ट्रोनेगेटिव वाई से ज़्यादा होगा तो इसके ऊपर पोलैरिटी क्रिएट करेंगे, वो हमारा बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। चले देखो, अब देखो जैसे कि हम लोग बात करते हैं पी एफ थ्री, ठीक है, पी एफ थ्री की बात करते हैं, ठीक है। अब देखो पी एफ थ्री है, एक पी एच थ्री है, ठीक है, अच्छी बात है ये, ठीक है, ये फास्फीन है, ये ट्राइफ्लोरो जो भी है पी एफ थ्री जो कंपाउंड है, ये तो अच्छी बात है भाई। इसके वन एस में टू है इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन, ये एफ एफ बना लिया इन्होंने, ठीक ना। इसमें कोई ज़रूरत नहीं है एक्साइटेशन की, क्योंकि तीन फ्लोरीन ही अटैच हुए हैं, ये ऑक्टेट की तरह ही ऑक्टेट फुल करके ही काम कर लिया, कर लेगा इन्होंने, मतलब ये ऑक्टेट रूल को फॉलो करके कंपाउंड फॉर्मेशन कर रहे हैं, अच्छी बात है, ठीक है, ठीक है। पी एच थ्री भी वही काम कर रहा है, ठीक है, अच्छी बात है। तीन इलेक्ट्रॉन, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है। इन दोनों कंपाउंड में कोई गिले और सिकवे नहीं है, दोनों ऑक्टेट रूल को फॉलो करके कंपाउंड बना रहे हैं। इसके पास भी एक लोन पेयर एक्स्ट्रा बच रहा है, इनके पास भी बच रहा है, वो बेसिसिटी को डिफाइन करने के लिए काम आते हैं, उसकी बात अलग है, उसकी बात हमें नहीं करनी है, हमें तो बॉन्डिंग समझनी है यहाँ पे, ठीक है। देखो अब हम लोग बात करें पी सी एल, देखो अब हम लोग बात करें जस्ट क्या P F five, P F five और पी सी एल फाइव ये एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन पी एच फाइव क्या करते होंगे भाई? पी पी एफ थ्री तो कर लिया, तो उसको देखते देखते पी एच थ्री भी कर लिया है ना। अब बोला रुको, फास्फोर ये फ्लोरीन जो है, क्लोरीन जो पांच बॉन्ड बनाता है, क्या हाइड्रोजन भी पांच बॉन्ड बनाएंगे? बनाएंगे क्या? चलो चलते हैं, देखते हैं हम लोग क्या कहानियां इनकी। इनका तो हमने हमें कहानियां समझ में आ गया। जैसे देखो फिर से समझ समझ रहे हैं हम लोग, फास्फोरस थ्री एच टू यहाँ था, ठीक है, ये यहाँ पर पी था, ठीक है, एक दो तीन, और यहाँ पर जो है अब डी ऑर्बिटल यहाँ पर वैकेंट डी ऑर्बिटल यहाँ पर इसका इंट्रोडक्शन करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि पेंटावैलेंस को करने के लिए हमें करना ही पड़ेगा भाई, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन को जंप कराएंगे तब तो पांच वैलेंट बनाएगा। अभी हाइब्रिडेशन के लिए जाएंगे आगे, सब कुछ समझेंगे हम, ठीक ना, अभी मजा आएगा हम लोगों को, ठीक है। धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे क्लास को, ठीक है। तो एक्साइटेड स्टेट में जब गया हमारा, तो ये हमारा इलेक्ट्रॉन इसमें जंप किया, ठीक है। अब यहाँ पर तो क्या हो गया भाई, यहाँ पर ये हो गया, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पर फ्लोरीन क्लोरीन जो भी यहाँ पर जुड़ गया, अच्छी बात है।
क्या ऐसा ही काम पी एच फाइव में होगा क्या? देखते हैं जरा। फास्फोरस ये रहा हमारा दो इलेक्ट्रॉन, ये हमारा तीन इलेक्ट्रॉन रहा, ठीक है, ये हमारा पाँच डी ऑर्बिटल रहा, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी भी नहीं चाहिए। एक दो तीन, ठीक है। क्या ये हाइड्रोजन जो है इसका इलेक्ट्रॉन के एक्साइट करा पाएगा? बात तो यहाँ पर यही है। फ्लोरीन तो करा दिया क्योंकि क्योंकि उनके पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा थी, दोनों बॉन्ड के बीच पोलैरिटी जनरेट कर दिया उन्होंने। पोलैरिटी जनरेट करने से क्या हुआ, फास्फोरस के पास डेल्टा पॉजिटिव आया, डेल्टा पॉजिटिव चार्ज होने से मतलब क्या हुआ कि उसके न्यूक्लियस का पावर आउटर ऑफ ऑर्बिटल पर बढ़ रहे थे, बढ़ने के बाद क्या हुआ, उसके डी ऑर्बिटल खिसकते हुए अंदर चले गए, मतलब खिसकते हुए के अंदर शिफ्ट हो रहे थे, उसके कारण वहाँ से इलेक्ट्रॉन को मतलब कि भेजना आसान हो गया, ठीक ना। इससे और जो बॉन्ड बनने के बाद जो एनर्जी रिलीज हुई थी, ठीक ठाक एनर्जी रिलीज हुई थी, जो कि इतना प्रोसेस करने में कंपनसेट कर दिया था उन्होंने। लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन की तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ही कम है फास्फोरस से, उन्होंने फास्फोरस कहेगा चल एक तो तुम्हारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा मतलब हमसे कम ही है और तुम मेरा इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कराने जा रहे हो, ऐसा तो है नहीं। जहाँ तक कि पी एच थ्री तो चलो बना लिया उन्होंने, क्योंकि ऑक्टेट कंप्लीटेशन की बात होती है तो बना लिया, कोई नहीं। ऑक्टेट कंप्लीट होने के कारण एक फैक्टर मिला है हमें, हम चलो तुम्हारे साथ ये कंपाउंड बना लिए। पी एच थ्री बनाने के बाद तो क्या पी एच फाइव भी बना लूँगा क्या? नहीं, तुम्हारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मेरे से ज़्यादा है ही नहीं, कैसे बनाऊंगा भाई, ठीक है। उसके लिए तुमको हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव होना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ऐसी तो बस की बात है नहीं, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव जो है फास्फोरस का ज़्यादा है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हाइड्रोजन से, ये इलेक्ट्रॉन एक्साइट करा ही नहीं पाएगा, इसके बॉन्ड में उतनी पोलैरिटी हो ही नहीं पाएगी, ठीक है। बहुत सारी बातें आप देखो, फास्फोरस पर सेंट्रल मेटल पर जो है डेल निगेटिव ही आ रहे हैं, जहाँ तक की बात है, पॉजिटिव आ ही नहीं रहे हैं, ठीक है। तो ये न्यूक्लियस का पावर बढ़ ही नहीं रहा है, बढ़ ही नहीं रहा है तो क्या होगा, आएंगे डी ऑर्बिटल क्या सामने पास आएंगे क्या? नहीं आएंगे, नहीं आएंगे तो नहीं होगी, तो पी एच फाइव एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। तो हम लोगों ने समझ लिया, ठीक है। <coughs> अब देखो कौन कौन एग्जिस्ट करता है, कौन कौन एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है ना। इसके बाद हम लोग जरा कर लें, ठीक है। एक मिनट, एसी चल रहा है। देखो अब देखो इससे क्या क्या होता है, ठीक ना। अब देखो कौन कौन एग्जिस्ट करते हैं, कौन कौन एग्जिस्ट नहीं करते हैं, जरा इस कंपाउंड के बारे में हम लोग देखते हैं, ठीक है। देखो देखो हाइड्रोजन और फास्फोरस का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जहाँ तक बात करें तो ज़्यादा डिफरेंस तो होते नहीं है, सिमिलर के मतलब कि ज़्यादा डिफरेंस होते नहीं है, और इसमें हमें क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। देखो देखो एस एफ सिक्स क्या एग्जिस्ट करते हैं, बिल्कुल करते हैं, ठीक ना। क्या सल्फर एच सी एल सिक्स क्या करते हैं, ये नहीं करते हैं। अब क्यों नहीं करते हैं, इसके पीछे का रीजन क्या एस बी आर सिक्स करते हैं, ये भी नहीं करते हैं, ठीक है। क्यों नहीं करते हैं अभी बात करते हैं हम लोग, ठीक ना। अब हम लोग एस बी आर सिक्स क्या करते हैं, ये भी नहीं करते हैं। एस एच टू यानी कि एच टू है सल्फर डाइऑक्साइड, ये कर, ये करते हैं, बिल्कुल करते हैं भाई, ठीक है। एस एच फोर ये भी नहीं करते हैं, ठीक है, ठीक है। और एस एच, एस एच सिक्स, ठीक ना, एस एच सिक्स ये भी तो बिल्कुल नहीं करते हैं, ये भी, ठीक है। क्यों नहीं करते, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑफ सल्फर का ज़्यादा होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हाइड्रोजन से, ठीक है। अभी मैं एक चीज़ आपको सिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, रुको रुको रुको। हम्म, देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऑर्डर की बात करें हम लोग, ठीक है, तो फ्लोरीन का ज़्यादा होता है कार्बन ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन का ज़्यादा होता है क्लोरीन से, क्लोरीन और नाइट्रोजन अप्रोक्स होते हैं, ठीक ना। और उसके बाद ब्रोमीन का होता है, फिर सल्फर का होता है। देखो इसलिए नहीं करता है, देखो सल्फर और यहाँ पे ऑक्सीजन, ये हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ट्रेंड है, ठीक है, ठीक है। तो इसलिए, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर एक मिनट, ठीक है, तो हम लोग बात करते हैं आगे। एच सी एल सिक्स जो है एच सी एल फोर करते हैं, बिल्कुल करते हैं एच सी एल फोर, ठीक है। और एच सी एल सिक्स क्यों नहीं करते हैं, ठीक है ना, एच सी एल सिक्स नहीं करते हैं, ठीक है, ठीक है। देखो इसका एक रीजन है कि सल्फर जो है, चलो हम लोग चलते हैं अभी, देखो सल्फर का क्या होता है configuration, one S two, two S two, two P six, three S two, three P four, one S two, ठीक है। देखो इसका क्या है कहानी, क्या है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, चलो फैक्टर तो सही है, ठीक है, वो तो कंपनसेट कर ही रहा है, ठीक है। अब इसको एक्साइटेड स्टेट की बात करें, इस इलेक्ट्रॉन को भी यहाँ पर एक्साइट कराना है, इसको भी ये कराना सिक्स बॉन्ड बनाने के लिए, ठीक है ना, जो कि मोर एनर्जी रिक्वायर्ड होती है कंडीशन में। क्या होती है ये कंडीशन जो है, मोर एनर्जी रिक्वायर्ड होती है। क्या होती है, more energy, more energy required, ठीक है। एनर्जी रिक्वायर्ड जो है बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ये दो दो इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कराना पॉसिबल नहीं है क्लोरीन का, ठीक है, इसलिए ये वो ये कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ठीक है। समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं इसे एक, एक मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ, ठीक है। हम लोग क्वेश्चन देख रहे हैं जो कि गेट में क्वेश्चन आया हुआ था। जैसे देखो क्वेश्चन है एस फोर एन फोर और एच फोर की, ठीक है। और क्वेश्चन है <clears throat> एस फोर एन फोर और एफ फोर, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब देखो इनके दो फॉर्म दिए हुए थे ऑप्शन में, कह रहे थे कौन फॉर्म इसका सही है, ठीक है। देखो देखो S double bond N S double bond N S N ठीक है, ये हाइड्रोजन यहाँ है, ये हाइड्रोजन यहाँ है, ठीक है। एक इसका और ऑप्शन है, ये ए ऑप्शन है, ठीक है, और ये बी ऑप्शन है इनका, S N H S N S N H S N, ठीक है, एच एच एच, ठीक है। देखो ये एक कंपाउंड है, ठीक है, ये कह रहा है इन दोनों में कौन सही है, और इस कंपाउंड का जो है इसका ऑप्शन है ए में, देखो fluorine S double bond N, ठीक है, और एस एफ, ठीक है, यहाँ N double bond S F, ठीक है। देखो और एक ऑप्शन बी इसका भी है, S N F S N F S, देखो यहाँ पे है ये, ठीक है। इस क्वेश्चन को हमें करना है, ठीक है। उनके बाद इसी कंसेप्ट पर ये क्वेश्चन है। अब देखो आपको ये देखने होंगे, ये क्वेश्चन ये वाला सही है, ये वाला सही है, ये इस कंपाउंड के लिए ये वाला सही है कि ये वाला सही है। देखो थोड़े से आप माइंड लगाओ, जितना हम लोगों ने पढ़ा है क्वेश्चन पे हम लोग अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं, ठीक ना। इसी कंसेप्ट के बेस पर क्वेश्चन है ये। देखो यहाँ पे है सल्फर और नाइट्रोजन में डबल बॉन्ड है, ठीक है, और यहाँ पर है सिंगल बॉन्ड है, ठीक है, और यहाँ पे है सल्फर और नाइट्रोजन में डबल बॉन्ड है, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड। देखो सीधी सी बात है कि डबल बॉन्ड तभी बनते हैं जब जब उसका ऑर्बिटल जो है कॉन्टैक्ट करके उसके सामने जाता हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर हाइड्रोजन लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर फ्लोरीन लगा है। फ्लोरीन लगाने का मतलब है सल्फर के जो एटम है वो और कॉन्ट्रैक्ट होते जाएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है फ्लोरीन की, इसी कारण इनके बीच जो है बॉन्ड बनना, डबल बॉन्ड बनना फेवर हो जाएंगे। और यहाँ पे जो है इसके साइड में हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन तो उतनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है नहीं, तो यहाँ डेल पॉजिटिव चार्ज क्रिएट नहीं कर पाएंगे, इसके भी डबल बॉन्ड बनना फिजिबल नहीं है, इसलिए ये सिंगल बॉन्ड ही बनाकर एग्जिस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो हम लोग और आगे बात करेंगे, ठीक ना, आगे बहुत इसकी बातें करेंगे। चलो एक, एक कंपाउंड, एक क्वेश्चन और हम लोग करते हैं, ठीक है। देखो जैसे क्वेश्चन है गेट का है, गेट में आए हुए क्वेश्चन है ये, जैसे फास्फोरस है, nitrogen, nitrogen, phosphorus, double bond, nitrogen, phosphorus, ठीक है, X X X X X X, ठीक है, ठीक है। देखो एक्स बराबर क्या है, fluorine, chlorine, bromine, C H three, ठीक है। अब कह रहा है इसमें इसको अरेंज कीजिए आप, ठीक है। इसको क्या करना है, अरेंज करना है कि कैसे कैसे ऑर्डर में अरेंज करना है, ठीक ना। तो सीधी सी बात है, एक्स क्या क्या हो सकता है। देखो एक्स यहाँ पर क्या होगा जो कि अच्छे से डबल बॉन्ड बनेंगे। उसी क्वेश्चन, उसी क्वेश्चन के जो है कंसेप्ट पे जो हमने लास्ट क्वेश्चन मैंने किया था, हम लोगों ने किया था। देखो पहले फ्लोरीन अगर जो यहाँ पर लगते हैं दोनों तो कॉन्ट्रैक्ट होंगे, डेल्टा पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, दोनों के बीच जो ऑर्बिटल जो है साम पास पास आएंगे, इसके बीच डबल बॉन्ड की ओवरलैपिंग अच्छी होगी। मान के लो ऑर्बिटल दूर रहेंगे तो डबल बॉन्ड तो बनेंगे नहीं अच्छे तरीके से, है ना। तो फ्लोरीन आनी चाहिए पहले, फिर क्लोरीन आनी चाहिए, फिर ब्रोमीन आनी चाहिए, फिर सी एच थ्री आनी चाहिए, ठीक ना। बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात यह है, ठीक है। तो P pi P X, P X का ही जो है मतलब कि इसी ये ग्रुप ही डिसाइड करेगा यहाँ पर कि डबल बॉन्ड यहाँ पर मेरा फॉर्मेशन होना कितना अच्छा होगा। तो फ्लोरीन आएगा तो डेल्टा पॉजिटिव का मतलब मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड ज़्यादा होंगे फास्फोरस पे, तो वो उस पर न्यूक्लियर इफेक्ट ज़्यादा, न्यूक्लियर पावर ज़्यादा डोमिनेट करेगा। फास्फोरस के डी ऑर्बिटल चाहे जिस भी ऑर्बिटल से जो है हमारा डबल बॉन्ड बना रहा हो, बेसिकली डी से ही बनाएगा। ये जो है नाइट्रोजन का टू पी है, दोनों ओवरलैपिंग अच्छी होगी। फिर, फिर क्लोरीन है, क्लोरीन का जो है, क्लोरीन का फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ठीक ठाक है, फिर ब्रोमीन है, तो ये तीनों इलेक्ट्रोनेगेटिव वाले पहले आ जाएंगे, उसके बाद लास्ट में हमारा सी एच थ्री आएगा, ठीक है। और क्वेश्चन अगर जो है देखता हूँ एक मिनट, तो हम लोग का ये बेसिक आइडिया था, ठीक है। तो हम लोग आज यहाँ पे आगे चलकर हम लोग सीखेंगे कि ओवरलैपिंग कॉन्सेप्ट जो होते हैं सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन का, उनकी चर्चा हम लोग डिटेल से करेंगे आने वाले समय में, ठीक है। तो concept of overlapping sigma bond, formation of sigma bond या पाई बॉन्ड, उनके बाद हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। जैसे आप फिर हम लोग बॉन्डिंग थ्योरी में इंटर करेंगे, वेस्पर, बीबीटी, एमओटी जो भी है, फिर बैक बॉन्डिंग ये वो जो भी है सब हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप बने रहिए और इन्जॉय करते रहिए और सीखते रहिए। Chemical bonding बहुत बड़ी रीढ़ की हड्डी है और इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। और मैं हमेशा बार बार कहता हूँ वीडियो में, इसे, इस चैप्टर का आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इस चैप्टर के बिना जो है आप समझ भी नहीं सकते हैं, तो आपको अच्छी तरीके से इस चैप्टर का नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। ठीक है, थैंक यू सो मच।